में इंतजार के बाद राफेल ने जब भारत की सीमा में प्रवेश किया तो हर देश वासियों का सीना जैसे घर्व से चोड़ा हो गया हो तो महीं आसमान के रक्षक राफेल को भारत जाता देख पशमे अरब सांगर मेतनाथ सम्मंदर के रक्षक आएनस कॉलकता ने भी जोरदात स्वागत की आए इस रोमांचक कर देने वाली घटना को देख महिंद्रा गुरूप के चेर्मेन आनंद महिंद्रा भी खुद को तार और प्लेन यह युद की मशीने हैं को युद नहीं चाहता लेकिन इन दोनों के बीच समवाद उर्जा से भर देने वाला है यह अच्छे लोगें जो कंधी से कंधा मिलाकर अपने देश की रक्षा करने के लिए द्रण संकल्पित है गुड स्पीड जेंटलमैं तो आनंद म कोलकता और राफेल बेडे के बीच समवाद को सुना वो गर्व से भर गया राफेल और आनस कोलकता के बीच हुई बात चीत आनस कोलकता डेल्टा 63 एरो लीडर भारत्य समुद्री शेत्र में आपका स्वागत है राफेल लीडर बहुत धन्यवाद समुद्र की रखवाली कर कोना आश्वस्त करता है आनस कोलकता आपके अकाश में गर्व के साथ उडान भरने को लेकर शुब कामना है एपी लेंडिंग राफेल लीडर आपको शुब कामना है एपी हंटिंग ओवर एंड आउट तो योई से उडान भरने के कुछ दिर बाद ही पांचो राफेल विम Indian Naval Warship Delta 63, welcome to the Indian Ocean Indian Naval Warship Delta 63, Arrow Leader, many thanks, most reassuring to have an Indian Warship guarding the seas Arrow Leader, Delta 63, may you touch the sky with glory, happy landings Delta 63, Arrow Leader, wish you fair wind, happy hunting over and out इस समवात के बाद, पांचो लड़ाको विमानों ने गर्जना के साथ भार्तिय सर्जमी पर कदम रखा तो पिया मोधी ने संस्कृत स्लोक राष्ट्य रक्षा सम पुर्णिय, राष्ट्य रक्षा सम व्रितम, राष्ट्य रक्षा सम यग्यो, द्रिस्ट्यो नेवाच्च, नेवाच्च नभास प्रश पृतम, स्वागतम से किया रास्ट रक्षा से बढ़कर ना कोई पोड़ने है ना कोई वरत ना कोई यग्य है आकाश की दीपती मान स्वागत है